नमस्कार दोस्तों, मैं आलोक सिंह आपका अपने YouTube channel GYANGANGA ALOK पर हार्दिक स्वागत करता हूं। हम IFMS 3.0 पर वर्तमान में सैलरी प्रोसेस कर रहे हैं और तीन महीने की सैलरी इस वित्तीय वर्ष में हमें मिल चुकी है, मार्च 2024 की, अप्रैल 2024 की और मई 2024 की। मार्च की सैलरी हमें एक अप्रैल को मिलती है, अप्रैल की सैलरी हमें एक मई को मिलती है और जून की सैलरी एक जुलाई को मिलती है। तो इस प्रकार से एक क्वार्टर पूरा हो चुका है। एक वित्तीय वर्ष में चार क्वार्टर्स होते हैं। तो वर्तमान में जो IFMS पोर्टल है उसके माध्यम से ही आगामी वित्तीय वर्ष जो चल रहा है, वर्तमान जो वित्तीय वर्ष चल रहा है, उसका सिक्सटीन नंबर फॉर्म इसी पोर्टल से जनरेट होगा। तो समय पर आप TDS की जानकारी इनकम टैक्स के पोर्टल पर अपडेट कर पाएँ, उसके लिए आपको क्वार्टरली TDS report जनरेट करनी होगी। वो आप कैसे करेंगे उसकी प्रक्रिया को समझाने के लिए ही मैंने ये वीडियो बनाया है। चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं। TDS की क्वार्टरली फर्स्ट क्वार्टर की रिपोर्ट जनरेट करने के लिए, चाहे किसी भी क्वार्टर की रिपोर्ट जनरेट करनी हो, प्रोसेस यही रहेगा, लेकिन वर्तमान में हम केवल फर्स्ट क्वार्टर की जनरेट कर पाएंगे क्योंकि अभी तीन महीने की सैलरी ही मिली है। आपको डीडीओ लॉगिन में आईडी पासवर्ड कैप्चा कोड इंसर्ट करके लॉगिन कर लेना है, जैसे कि आप लॉगिन करते आए हैं। और आईडी पासवर्ड कैप्चा कोड इंसर्ट करने के बाद हमें लॉगिन बटन को प्रेस कर देना है और यहाँ पर एक्सिस वर्क स्पेस पर क्लिक करेंगे हम। डीडीओ रोल सेलेक्ट करने के लिए डेस्क टू को सिलेक्ट किया, डीडीओ रोल सेलेक्ट किया और उसके बाद में एम्प्लॉय मैनेजमेंट सिस्टम पर क्लिक करेंगे। हम पहुंच चुके हैं डीडीओ लॉगिन के अंदर। डीडीओ लॉगिन में आपको लेफ्ट हैंड साइड में बहुत से ऑप्शन दिखाई देते हैं, जैसे कि salary bill preparation, DA arrear preparation, my task list, जो भी आप देखते हैं। यहाँ आपको बिल सेक्शन में बिल सेक्शन पर क्लिक करना है। बिल सेक्शन पर जैसे क्लिक करेंगे एक मेनू ओपन होगी और यहाँ पर एम आई एस रिपोर्ट्स के नाम से एक टैब दिया हुआ है। एम आई एस रिपोर्ट में नीचे आएंगे यहाँ पर तो हमें यहाँ पर इनकम टैक्स रिपोर्ट के नाम से एक ऑप्शन मिलेगा। इनकम टैक्स रिपोर्ट के ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे।
और यहाँ पर जैसे ही खोलेंगे तो ग्रुप्स के नेम आ जाएंगे कि आपको किस ग्रुप की TDS report चाहिए। सभी की चाहिए तो एक साथ आप सबको सेलेक्ट कर सकते हैं और किसी इंडिविजुअल की चाहिए तो इंडिविजुअल को सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पर अपनी सुविधा के लिए कि बार-बार हमें जनरेट ना करना पड़े, सभी बिलों का TDS report सेलेक्ट करना चाहते हैं। फाइनेंशियल ईयर सेलेक्ट कर लेंगे जो कि वर्तमान में चौबीस पच्चीस चल रहा है। क्वार्टर, सभी क्वार्टर्स की जनरेट करना चाहते हैं तो सभी क्वार्टर्स की सेलेक्ट कर लीजिए, लेकिन वर्तमान में केवल एक, एक ही क्वार्टर हुआ है तो आप बेहतर ये है कि एक ही क्वार्टर की सेलेक्ट करें। आप ऑल भी सेलेक्ट करेंगे तो भी एक क्वार्टर का ही आएगा, क्योंकि अभी तक एक ही क्वार्टर की सैलरी हमें मिली है। तो ऑल करेंगे तो सारे क्वार्टर सेलेक्ट हो जाएंगे और एक क्वार्टर सेलेक्ट करेंगे तो एक क्वार्टर की रिपोर्ट आएगी। सबमिट के बटन को प्रेस कर देंगे। सबमिट के बटन को जैसे प्रेस करेंगे आपके सामने इस प्रकार से रिपोर्ट डाउनलोड होकर आ जाएगी। जितने भी कर्मचारी हैं जिनका भी TDS कटा है वो सारी डिटेल यहाँ पर इसमें शो होने लग जाएगी। ये रिपोर्ट आप अपने सीए को, जिनसे कि आप अपना TDS और 60 नंबर फॉर्म जनरेट करवाते हैं, उनको आप सेंड कर सकते हैं ताकि वो इनकम टैक्स पोर्टल पर उसको अपडेट कर दें। और इस IFMS पोर्टल से जो 60 नंबर फॉर्म जनरेट होना है वो अपने आप जनरेट होगा, उसका टैब अलग से प्रारंभ किया जाएगा, उसके लिए भी हमें कोई कार्रवाई नहीं करनी है। तो आप इस TDS report को डाउनलोड कर लें। डाउनलोड करके अपने आपका जो भी सीए है उसको आप सेंड कर दें ताकि वो क्वार्टरली रिपोर्ट को अपडेट कर सकें। तो ये छोटा सा वीडियो था। इस छोटे से वीडियो के माध्यम से मैंने आपको इनकम टैक्स की क्वार्टरली रिपोर्ट जनरेट करना, डाउनलोड करना, सेव करना बताया है। आशा करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आपके लिए उपयोगी साबित होगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें। फिर इसी प्रकार की नवीनतम जानकारी के साथ मिलूंगा, तब तक अनुमति चाहता हूँ। जय हिंद, जय भारत।